गाई को रोटी खिलाने से क्या होता है? कई लोग आपने देखा हुआ कि गाई को रोटी खिलाते हुए रोड पे या फिर कहीं पे गौला जो गौसारा होती है वहाँ पे भी आपने देखा होगी गाई को लोग रोटी खिलाते हैं तो आखिर गाई को रोटी खिलाने से क्या होता है, अज़के इस विडिई में हम लोग जानेगे, तो चैनल पर अगर नए हो चलानों कर लेना सब्सक्राइब और बिल वन आगन को प्रेस कर लेना, वीडियो पसंद भार वीडियो को लाइक जरूर करना, तो गाई को रोटी ख सुख सुविधायन हासिल कर लेते हैं यदि आप भी उन्ति करना चाहते हैं आप की तरक्की अगर नहीं हो रही है तो आपको भी गाय को Geo श्रोटी खिलना चाहिए,cn 2 材हाए hanno के साथ और सुपरनेचरल परॉबर्स इसा मना जाता है कि गाए को गुड़ के साथ की काफी फायदेमंद होता है। यदि आप गाय को गुड के साथ रोटी खिलाते हैं, तो आपको अलोकिक टाकतों की मदद मिलती हैं, ऐसा करने से लोकिक और अलोकिक दोनों प्रकार के फलों की प्राप्ति होती है, तीसरा गाय को रोटी खिलाने से बिगड़ा काम भी बन जाता है, दोस्तो गाय को रोटी ख तो आप काफी ज़दन कर चुके différents लेकिन आपको सफलता नहीं मिल रही है तो गाय को गुड के साथ रोटी खिलाएं इससे आपका बगड़ा काम सही से होने की उम्मिड, गाय को रोटी खिलाने के फाइदे ये भी होते हैं कि आपको सफलता मिलती है गाई को गुड के साथ रोटी खिलाने से हर छेत्र के अंदर आपको सफलता मिलती है यदि आपको किसी कारे के अंदर सफलता चाहिए तो रोजाना गाई को रोटी खिलाएं यह एक तरह से काफी अच्छा कारेरी होता है पांचवा सभी लाव और पुन्य प्राप्त होते है तो गाईज गाई को रोटी खिलाने का फाइदा यह है कि सभी प्रकार के लाव और पुन्य इससे प्राप्त होते है बहुत से लोग पुन्य कमाने के इच्छुक होते है इस प्रकार के लोगों को गाय को रूटी खिलाना चाहिए और गव का दान करना चाहिए यही सबसे बड़ा दान भी माना गया है चटा, शिक्स्त वाला जो फाइदा होता है, संसार के सभी सुख मिलते हैं तो दोस्तो, गाय को रूटी खिलाने का फाइदा यह है कि उसे संसार के सभी सुख प्राप्त होते हैं जो इंसान रोयाना गाय को रूटी देता है, उसे संसार के सभी सुख मिलते हैं और उनके बच्चे काफी बहतरीन जीवन जीते हैं सात्वा इच्छा पूर्ती करता है गाई को रूटी खिलाना आज कल हर इंसान को कोई न कोई बड़ी इच्छा होती है और काफी कोशिस के बाद भी वह पूरी नहीं होती है इसलिए जो इंसान चाहता है कि उसकी पूरी हो इच्छा तो उसे गाई को रूटी देना शुरू कर देना चाहिए गाई इच्छा पूरी करने में मदद करती है और ऐसा करने से जल्द ही इच्छा पूर्ण हो जाती है आठवा गरह के फल के लिए भी फायदेमन्द होता है गाई को रूटी खिलाना यदि आपके गरह खराब चल रहे हैं और आपको किसी ने बताया है तो इसका मतलब यह है कि आपको गाई को रूटी देने की जरुरत है यदि आप गाई को रूटी खिलाएंगे तो आपके ग्रह सुभफल देने लग जाएंगे बहुत से लोग अपने ग्रहों को अनुकुल करने के लिए गाय को रोटी देते हैं यदि आपको पता नहीं है कि आपके ग्रह आपके उपर अनुकुल है या परतिकुल प्रभाव दे रही है तो आपको चाहिए कि आप किसी पंडित से पूछ सकते हैं नौमा मानसिक सांती देती है गाय दोस्तो जो लोग मानसिक रूप से परिसान रहते हैं उनका मन सांत नहीं होता है ऐसे लोग गाय को रूटी अवश्य देनी चाहिए यह आपकी नकरात्म कुर्जा को दूर करता है और सकरात्म कुर्जा को बढ़ाने का कारी करता है यदि आप अपने मन को सांत करना चाहते हैं और उस सांती का आनंद लेना चाहते हैं तो गाय को रूटी बिल्कुल भी देना न भूले दसवा, धन देता है गाई को रूटी देना दोस्तों, जो लोग गरीब हैं या जिनके बिजनस के अंदर फायदा नहीं हो रहा है उनको गाई को रूटी देनी चाहिए कारण यह है कि गरीवी को दूर करती है और संपत्ती के अंदर बढ़ूतरी करती है इसके लिए गाई को हर गुरूवार के दिन रूटी पर हल्दी लगा कर खिलाएं इससे आपका बिजनस काफी तरकी करेगा और आपके काम के अंदर सफलता भी आपको मिलेगी यदि नौकरी के अंदर तरकी नहीं हो रही है तो यह उपाय आप कर सकते है 21. सभी देवी देवताओं का आशिरवाद मिलता है जैसा कि हमने आपको पुरूव में ही बताया है कि गाई के अंदर 33 कोटी देवताओं का निवास माना जाता है ऐसी स्थिती के अंदर हम गाई को रूटी खिलाते हैं तो उन सभी देवताओं का आशिरवाद हमें प्राप्त होता है जो कि काफी अच्छा होता है बारहवा विध्न वाधाएं नहीं आती है ऐसा माना जाता है कि रोजाना गाय को ताजा रोटी खिलाने से विध्न वाधाएं दूर हो जाती है ऐसा भी माना जाता है कि जिस घर के अंदर गाय की सेवा की जाती है वहाँ पर किसी प्रकार की परिशानी गाय नहीं आने देती है वह परिशानियों को अपने उपर ले लेती है ते रहवा पित्री दोस भी दूर करता है गाय को रोटी खिलाना दोस्तों, गाई को रोटी खेलने से पित्री दोस्त दूर होता है पित्री दोस्त का मतलब होता है जो लोग मर चुके हैं वे नीज योनियों के अंदर चले गए हैं और वहाँ पर वे काफी दुखी भी हो रहे हैं एक तरह से कहा जाए तो प्रेत की पित्री दोस्त पैदा करते हैं तो गाई को रोटी देने से उनको सांती मिलती है वे चाहते हैं कि आप उनको उन नीज योनियों से निकालें एक तरह से प्रेत ही पित्री दोस्त पैदा करते हैं तो गाई को रोटी देने से उनको सांती मिलती है तो आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया कि गाई को रोटी खिलाने से 13 फायदा होते हैं तो गाई अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और अगर आप भी गाई को मा की तरह देखते हैं वीडियो में शेयर जरूर करेगा और इस चैनल पर नए हो तो चैनल हो कर लेना सब्सक्राइब थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो गाईज बाबाई टेक केर